vedic home remedies में आपका स्वागत है। आज मैं आपको नमक के सेवन से कीजिए माइग्रेन का इलाज, इसके बारे में बताऊँगी। माइग्रेन एक ऐसी स्वास्थ्य समस्या है जो आजकल हर उम्र वालों को हो जाती है। इसके कई कारण हो सकते हैं। माइग्रेन एक विकार है जो काफ़ी गंभीर होता है, लेकिन इसका इलाज आसानी से घरेलू उपचार से किया जा सकता है। माना जाता है कि माइग्रेन से पैदा होने वाला सिरदर्द नमक की सहायता से कम किया जा सकता है। जी हाँ, वही नमक जिसे आप रोज़ाना भोजन में स्वाद बढ़ाने के लिए डालते हैं। सलाह दी जाती है कि अगर आपको माइग्रेन है तो आपको एक गिलास लेमोनेड या फिर ताज़ा नींबू का रस पीना चाहिए, जिसमें नमक मिला होना चाहिए। यह उपचार पूरी तरह से प्राकृतिक माना जाता है। एक दूसरा उपाय है कि सिरदर्द को भगाने के लिए नींबू को आधा काट ले और उसे माथे पर रगड़ लें। यह प्रक्रिया काफ़ी असरदार होती है। अब नमक से माइग्रेन का इलाज कैसे संभव हो, इसके बारे में बताएँगे। माइग्रेन सोडियम की कमी की वजह से होता है, इसलिए नमक से इसका इलाज संभव है। वैज्ञानिक रूप से माना गया है कि सेंधा नमक सामान्य नमक से ज़्यादा बेहतरीन होता है और जल्दी असर करता है। इसके सेवन से तुरंत ही दर्द गायब होता है, इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है और साथ ही यह सेरोटोनिन नामक हार्मोन का विकास भी करता है, जो कि ऊर्जा बढ़ाने के लिए जाना जाता है। अन्य फ़ायदों में नमक हमारे शरीर में अल्कलाइन और इलेक्ट्रोलाइट्स भी बढ़ता, बढ़ाते हैं, जिससे शरीर का सिस्टम बैलेंस में रहता है। तो अगली बार जब भी आपको लगे कि आपको माइग्रेन का सिरदर्द होना प्रारंभ हो चुका है तो झट से नमक और नींबू डालकर पानी पी ले। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और मेरी आने वाली नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.